नमस्कार, मैं Dr Gopa Chakrabarti मेरे चैनल पे आपका स्वागत करती हूँ। Expressions, हम सुर के प्रति, ताल के प्रति, गीत के प्रति, हमारे जो प्रेजेंटेशन है उसके प्रति इतना मग्न हो जाते हैं, इतना टेंस हो जाते हैं कि हमारा Expressions क्या होता है एक्चुअली हम लोग जब गाते हैं तब कभी-कभी ना हम भूल जाते हैं। आज इस बारे में मैं बात करूंगी। मेरे ही एक परिचित मुझे एक क्वेश्चन किया है। उन्होंने बोला कि जब वो खुद अपना गाना सुनते हैं तब उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं सुर में और मैं ताल में अच्छा ही गा लेता हूँ, लेकिन जब मेरा प्रेजेंटेशन मैं देखता हूँ, मतलब मेरा शक्ल मैं देखता हूँ, तब मुझे बहुत ही अजीब लगता है। तो मुझे ये लगा कि ये हो सकता है कि आपका भी मन में ये चलता है। आजकल गाना कम सुना जाता है, गाना ज़्यादा देखा जाता है। पहले कहा जाता है कि लता दीदी पूरा दो चोटी बना के एकदम साड़ी के पल्लू को पूरा बॉडी को छुपा के फिर आराम से गाते थे, पूरा फुल कंसंट्रेशन उनका गाना में होता था। कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या दिख रहा है या मैं कैसे दिख रही हूँ, वो बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते थे, ऐसा कहा जाता है। आ, लेकिन आजकल तो ऐसे नहीं है। आज भाई इंस्टाग्राम के ज़माना है, जितना दिखा सके। अब वो दिखाने के चक्कर में सुर और ताल कभी-कभी मतलब छूट जाता है, वो अलग बात है। लेकिन आज जो मैं बात करूंगी कि Expressions आपके कैसे होना चाहिए। पहले आपको ये देखना है कि आप क्या गाना गाते हैं, कौन सी गाना गाते हैं, कौन से जॉनर में गाना गाते हैं, आप कहाँ गाना गाते हैं, ये एक मैटर करता है। मैं अगर जस्ट एक मोटा-मोटी बात कर दूं कि देखिए, या तो आप छोटा-मोटा कराओके Singing गाते होंगे, जैसे मतलब स्टेज पे आपके जो भी फंक्शंस होता है या कॉर्पोरेट फंक्शंस या आपके स्कूल कॉलेज में या आपके फैमिली फंक्शन में ऐसा कुछ गाना होता होगा। या तो आप एग्ज़ाम्स में गाते होंगे, क्योंकि जो मेरे वीडियोस देखते हैं ज़्यादातर एग्ज़ाम्स देने वाले, सीखने वाले होते हैं। और थोड़ा अगर मैं हाई लेवल पे जाऊँ तो आ, तो वो कोई कॉन्सर्ट्स में गाते हैं। तो हर एक जगह, हर एक प्लेस आपके लिए इम्पॉर्टेंट होता है। अब हर जगह पर एक जैसे ही आपका प्रेजेंटेशन हो ऐसा भी नहीं है। जो चीज़ आप स्टेज में कर रहे हैं, मतलब मानो जो कॉन्फिडेंस आप स्टेज में कर रहे हैं वो कॉन्फिडेंस आप एग्ज़ाम हॉल में नहीं दिखा सकते हैं। या आप का अगर कोई कंपटीशन है उसमें आप नहीं दिखा सकते हैं, दिखा सकते हैं लेकिन उसका भी अलग तरीका होता है। तो मैं पहले एग्ज़ाम्स के लिए बात कर दूं, क्योंकि ये बहुत लोगों को मन में होता है कि हम ना एग्ज़ाम हॉल में जाते ही डर जाते हैं। आधा तो ये जो हमारा टेंशन है ना पूरा शक्ल पे दिखता है। तो आपका कैसे Expressions होने चाहिए एग्ज़ाम हॉल में? एक आ, मतलब स्वभाव बहुत स्पॉन्टेनियस होता है कि डर, क्योंकि आपके सामने जो बैठे हुए हैं वो आपको मार्क्स दे रहे हैं, आपका सुर ताल मतलब गड़बड़ हो सकता है, या जो पूछेंगे आपको आएगा या नहीं आएगा। सबसे बड़ा जो डर है ना उसी का रहता है, क्योंकि अगर आप मानो सोच के जा रहे हैं आज मुझे ये गाना है, ठीक है, तो ठीक है हम जाएंगे और एक गाना गा के आ जाएंगे या दो गाना गा के आ जाएंगे, उसमें इतना टेंशन नहीं होता। लेकिन आप जब किसी के सामने गा रहे हैं और वो जो पेन लेके बैठे हुए हैं, पेंसिल लेके बैठे हुए हैं और आपको मार्क्स दे रहे हैं, तो उसका जो प्रेशर है वो बहुत छोटा मोटा प्रेशर नहीं है, वो सबको होता है, बच्चों से लेके बड़ों तक। हालांकि मैंने ये देखा है ये बच्चों में कम होता है, बच्चे थोड़ा सा बिंदास होते हैं, अरे जो होगा होगा, लेकिन बड़े नहीं होते, बड़े बहुत कॉन्शियस हो जाते हैं कि पता नहीं कैसा लगेगा। जो एग्ज़ामिनर बैठे हुए हैं वो हो सकता है कि मेरे से छोटे हों उम्र में, तो लगता है कि अरे वो छोटे हैं और मैं बड़ा ही हूँ या बड़ा हूँ तो वो मेरे को जज करेंगे, पता नहीं कैसा, तो ये थोड़ा सा होता है। एग्ज़ाम्स के लिए मैं बात करती हूँ कि थोड़ा सा डर होता ही है, उसको निकालने के लिए आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहिए और एटलीस्ट जो फर्स्ट चॉइस है, जो आप पहला गाना आप गाना चाहते हैं उसको आप ठीक कर लीजिए। मैं ये क्यों कह रही हूँ, क्योंकि जो एग्जामिनर होते हैं ना, तो वो आ, आपका पहला परफॉर्मेंस आपको भांप लेते हैं, उनको पता चल जाता है कि इसमें क्या काबुलियत है, क्योंकि आपका बेस्ट आप दिखा रहे हैं। जो पहला आप गाएंगे ना उसमें आप डरिए मत, अब मैं बोल रही हूँ डरिए मत और आप नहीं डरेंगे ऐसा तो नहीं होगा, कहीं ना कहीं आपके मन में तो आएगा ही आएगा कि भाई ऐसा थोड़ी ना होता है, आप डरो मत डरो, ऐसा नहीं होता, अंदर से आता है। वो डर आपका जाएगा तभी जब आप उस चीज़ को, जो राग आप ले रहे हैं उसको बार बार प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो बार बार प्रैक्टिस करने से क्या होगा कि आप भी बहुत कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। उसको आप मिरर के सामने करिए, आ, कोशिश करिए कि किसी मतलब एक गोष्ठी के सामने गाने के लिए, मतलब आपके फ्रेंड सर्कल हो, आपके फैमिली मेम्बर्स हो, कहीं भी, मतलब आपके क्लास में हो, आप जहाँ पर भी सीखते हैं क्लास में हो, तो वो अगर आप गाएंगे ना तो वो जो डर है ना मन में जो मतलब होता है वो निकल जाएगा। बाकी आपका तैयारी के ऊपर होता है, आपकी जैसी तैयारी रहेगी उतना कॉन्फिडेंस रहेगा, अननेसेसरी डरने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आती हूँ कि भाई स्टेज पे, स्टेज पे भी अगर आप शुरू शुरू में चढ़ रहे हैं स्टेज पे तो वो तो डर रहेगा ही रहेगा, उसको आप कुछ नहीं कर सकते। हाँ, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका डर निकलता जाएगा, वो ठीक है। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि मानो बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव, मतलब मानो कि स्टेज पे चढ़ते ही एकदम हंसना शुरू कर देंगे, उछलना शुरू कर देंगे, फिर मतलब इतना अपना दिखाएंगे कि मतलब आप में बहुत एनर्जी है। देखिए, मैंने कई लोगों को, बहुत अच्छे अच्छे कलाकारों को मैंने स्टेज पे परफॉर्म करते हुए देखा, जैसे सोनू निगम जी है, मैंने उनकी बात करूं, अरिजीत सिंह की बात मैं नहीं करूंगी, अरिजीत सिंह बहुत शांत गाते हैं, इतना उछल कूद इतना नहीं करते हैं कंपेरेटिवली, लेकिन सोनू निगम जी बहुत उछल कूद करते हैं। पर वो कितने साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं, कितने वो उछल कूद का ही प्रैक्टिस शायद अच्छे से करे होंगे घर पे जब उनका स्टेज शो होता है। तो जब हम बहुत ज़्यादा अपने बॉडी को मूवमेंट करते हैं तो हाँ ऑटोमेटिक हाँफ जाते हैं, और हाँफ जाने से क्या होता है कि हम अपना जो सुर है वो टूट सकता है। तो उसमें आ, अगर आप अभी अभी गाना शुरू करें तो बहुत मुश्किल है। इसलिए अगर आपको बहुत एनर्जेटिक दिखाना है स्टेज पे तो आप उसके लिए थोड़ा घर पे प्रैक्टिस करिए। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप एकदम डायरेक्ट जाके आप स्टेज पे मतलब ये करेंगे। कुछ लोग होते हैं बड़े उदास होके गाना गाते हैं, कोई एक्सप्रेशंस नहीं, मतलब जैसे लगता है कि पता नहीं ऐसे दुनिया के सारे दुख को लेके वो स्टेज पे चढ़े हैं। एक बहुत मज़ेदार बात है कि एक स्टूडेंट ने मुझे पूछा था, मैम अगर खूब दुख का गाना हो तो हम कैसे गाएं?
बहुत इंटरेस्टिंग है भाई। अगर आप बहुत एक सैड सॉन्ग गा रहे हैं, हाँ, तो सैड सॉन्ग में आप बहुत हंस हंस के तो नहीं गा सकते, पर उसमें एक सर्टेन अमाउंट ऑफ आपका एक्सप्रेशंस रहना चाहिए। क्या होता है कि अगर आप गा रहे हैं दिल के अरमां में बह गए, अगर मैं ऐसे गाऊं दिल के अरमां में, ऐसे रोते रोते गाऊं, तो दिल, तो मैंने यहाँ पर एक्सप्रेशंस बहुत हंस हंस के तो नहीं, लेकिन एक सर्टेन अमाउंट ऑफ आपको मतलब हंसी भी नहीं, एक प्लेजर आपके फेस में दिखना चाहिए। इसका कारण मैं बताऊं, देखिए अगर आप सिर्फ गा रहे हैं, मतलब यहाँ पर कोई ना तो कैमरा है, ना तो ऑडियंस है, ना तो कोई है, तो आप घर पे तो जब आप प्रैक्टिस करेंगे आप थोड़े हंस हंस के करेंगे, या कोई एक्सप्रेशंस नहीं होते, बहुत ही वजह से होता है ना कि अपने अंदर डूब के आप प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन जैसे ही आप किसी के सामने गा रहे हैं तो आप बहुत डल होके तो नहीं गा सकते। तो ये जो गाना है ये आपका कहानी नहीं है, आपकी कहानी नहीं है। फिलहाल जब आप गाना गाते हैं, आप सोचिए एक स्टेज पे आप पांच तरह का गाना गाएंगे, पांच गाने गाएंगे, तो सबका मूड अलग अलग है, ठीक है। तो सबके मूड के साथ या सभी के सब जो मतलब सब्जेक्ट है, सबका जो घटना है, कहानी है, वो आपके साथ घटी हुई है क्या? लोग जैसे मानो कि बहुत रोमांटिक सॉन्ग गा रहे हैं, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो उसी टाइम पे वो बहुत रोमांटिक है, नहीं है भी है, हो सकता है वो घर पे लड़ाई करके गए होंगे, मतलब अपने हस्बैंड के साथ या वाइफ के साथ लड़ाई करके गए होंगे, उनका ब्रेकअप का फेज चल रहा है और वहाँ पर वो गा रहे हैं रोमांटिक सॉन्ग। तो आप सोचिए जो सिंगर होते हैं उनके लाइफ में तो बहुत कुछ चलता है, बहुत तरह का इमोशंस उनके अंदर है, तो सारे इमोशंस उनका गाने में तो नहीं हो सकता। वो बहुत हैप्पी है घर पे और वो उनको जाके सैड सॉन्ग गाना पड़ रहा है, वो बहुत सैड है, जैसे मानो उनका एक वॉच गुम हो गया, बहुत दुखी है बेचारे वो, और उनको जाके बड़े हैप्पी सॉन्ग गाना पड़ रहा है। तो इमोशंस जो है ना वो आपको कहीं छोड़ के जाना पड़ेगा अगर आप सिंगर है तो या परफॉर्मर है तो। जो इमोशंस है ऑन द स्टेज, आप जो गा रहे हैं उस इमोशन को आपको थोड़ी देर के लिए अपने अंदर लाना है, जैसे एक्टर लोग लाते हैं, एक्ट्रेस लोग लाते हैं, वही चीज। लेकिन जो गाना मानो आप सैड सॉन्ग गा रहे हैं, तो ये सैड सॉन्ग आप किसी के लिए गा रहे हैं, मानो आप सोच लीजिए कि हाँ इसके साथ ये हो होगा, लेकिन आपको अभी रोते हुए गाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर कोई इसके ऊपर एक्टिंग कर रहा है तो वो रोएंगे धोएंगे जो भी करेंगे करेंगे, लेकिन आप जो आप गाना गा रहे हैं आपको रोने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं, जब मानो पिक्चराइजेशन होता है, मैंने सुना है कि किशोर दा इसमें बहुत माहिर थे, तो वो ना गाने के पहले वो जो इमोशन है उसको क्रिएट करते थे स्टूडियो में जाके, अननेसेसरी मतलब बवाल कर देंगे, कुछ कर देंगे, मतलब हुदंडे मचा देंगे, सब म्यूज़िक डायरेक्टर्स लोग कहते हैं, फिर उसको लाते हैं। लेकिन ये सबके लिए तो संभव है नहीं, मतलब सब ये नहीं कर सकते। तो आपको सर्टेन अमाउंट ऑफ इमोशंस को लेके चलना है, ना तो आपको बहुत ज़्यादा खुश होना है, ना तो आपको बहुत ज़्यादा दुखी होना है। और एक बात, ये मेरे साथ भी कभी-कभी हुआ है, जो मैं मैं नेगेटिव ही मानती हूँ। जब हम सुर लगाते हैं, जैसे ज़्यादातर क्लासिकल में होता है, एकदम आंख बंद हो जाता है। मेरा तो होता ही होता है। मैं जब सुर को अच्छे से अक्यूमुलेट करने की कोशिश करती हूँ कि सुर एकदम मेरे अंदर एकदम आ जाए और मैं एकदम आराम से गाऊँ, तो मैं ना कुछ देर के लिए मैं दुनिया से कट ऑफ होना चाहती हूँ। मेरे आसपास क्या चल रहा है मुझे उसको कुछ नहीं ध्यान रखना है, तब मैं अपने आप को बंद कर लेती हूँ। जैसे होता ना कि मैं मन का दरवाज़ा को बंद कर लिया, बाकी चीज़ों से एक में कॉन्सेंट्रेट कर रही हूँ, तब मेरा आँख बंद हो जाता है और बहुत देर तक ना मुझे आँख खोलने की इच्छा नहीं होती है। मुझे पता है कैमरा चल रहा है या लोग देख रहे हैं या पता नहीं क्या उन क्या सोच रहे हैं, बट मुझे ना मुझे ऐसा थोड़ी देर के लिए लगता है जाने दो ना, क्या है, लोग क्या करेंगे, जो कर रहे हैं करने दो, मुझे आँख नहीं खोलना, मैं बस इसी सुर में जाती हूँ, जा रही हूँ, जा रही हूँ, जा रही हूँ, तो वो ट्रैवल में मैं पड़ जाती हूँ। ये मेरे साथ होता है। और म्यूज़िक के भाषा में ये दोष माना गया है। मतलब अगर आप बुक देखेंगे जे आ, कि गायकों का गुण और दोष, तो ये दोष में माना जाता है कि आंख बंद करके नहीं गाना चाहिए। पर हर चीज़ तो हम नहीं कर सकते हैं अपने लाइफ के साथ। जैसे बोलते हैं बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा समोसा नहीं खाना चाहिए। बहुत ज़्यादा नहीं खाते लेकिन खाते तो हैं, लेकिन पता है वो चीज़ इतना अच्छा नहीं है, इतना हेल्दी नहीं है, तो भी तो करते हैं, कभी कभी तो करते ही हैं। तो ये भी होता है कि हर चीज़ आप मान नहीं सकते। हाँ, ये बात है कि मानो आप पंद्रह मिनट का गाना आप गा रहे हैं, अभी पंद्रह मिनट ही आप आंख बंद करके गाएंगे, ये नहीं संभव है। इसलिए मैं थोड़ा सा स्मार्ट गेम खेलती हूँ। शुरू में मैं आंख बंद कर लेती हूँ, थोड़ा सा अपने आप को संभाल लेती हूँ। देखिए क्या होता है ना, शुरू में आपको सुर में ध्यान रखना है, आपको ताल में ध्यान रखना है, आपका जो राग का चलन है उसमें ध्यान रखना है। ये सब ध्यान रखते रखते ना आप चार पाँच मिनट इसको लगता है एक्युमुलेट होने में। उसके बाद मैं आँख खोल देती हूँ।
फिर जैसे मैं आँख खोलती हूँ ना तो मेरे में एक हंसी को मैं क्रिएट करती हूँ, मैं लाती हूँ। मैं मतलब आँख को खोलते ही जैसे मैंने दुनिया के साथ संपर्क हो गया अभी, हाँ, और मैं थोड़ा सा स्माइल, और लगे हाथ मैं क्या करती हूँ, एक बार तबला जो आर्टिस्ट है उनके तरफ भी हंस देती हूँ, जो मेरे साथ मानो कोई हारमोनियम बजा रहे या सारंगी बजा रहे उनके साथ भी हाथ हंस देती हूँ, थोड़ा अगर कोई तानपुरा बजा रहे हैं उनके साथ भी मैं थोड़ा इंट्रैक्शन कर लेती हूँ। तो लोगों को लगता है अच्छा चलो चलो ये लाइव है, मतलब कर रही है ऐसे, मतलब है, तो वो मैं लगे हाथ ख़त्म कर देती हूँ ताकि मैं अपने तरीके से फिर से मैं अपने आप में चले जाऊँ। एक सुंदर सा गेम चलता रहता है, मतलब मेरे प्रेजेंटेशन के टाइम पे। ये चीज़ मैं लाइट म्यूज़िक में बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, क्योंकि लाइट म्यूज़िक मेरे लिए थोड़ा लाइट ही है, मतलब मैं उसको इतना भारी भरकम में नहीं लेती हूँ, बल्कि मैं मेरा लाइट म्यूज़िक बहुत ज़्यादा लाइव होता है। मतलब मैं कोशिश करती हूँ कि जो वर्ड्स है, जो फील है उसके साथ मैं गाऊँ, लेकिन उसका एक सर्टेन मेरा मतलब कंट्रोल रहता है। अ, अगर कोई मजाकिया गाना है तो उसमें भी मैं थोड़ा मजाक करके और एक कंट्रोल में जो मेरे ऊपर शोभा देता है, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं एक महिला हूँ, मेरा कुछ मर्यादा है। हाँ, होता है ना कुछ लोग ऐसे आंख मार मार के गाना गाते हैं, तो वो सभी के ऊपर तो नहीं अच्छा लगेगा। वो इस एक डिग्निटी को मेंटेन करना होता है, अपना जो पर्सनैलिटी है उसको मेंटेन करना होता है। उसको भी तो देखना है आप किस परिवार से हैं, कैसे घर से हैं, आप किस टाइप के गाना गा रहे हैं, आपके सामने लोग कौन बैठे हुए हैं, ये सब होता है। तो अपने मर्यादा में रहना होता है, तो उस मर्यादा में रह के जितना हो सके कर सकते हैं। और एक चीज़ जो क्लासिकल सिंगर में होता है जो थोड़ा सा खतरनाक होता है, मुंह को मींज के, मतलब ऐसे मानो कि ऊपर के गा रहे तो पता नहीं क्या करते हैं, मतलब एक अजीब सा आता है, मतलब ऊपर का सुर लगाते ऐसे लग रहा है कि मर जा रहे हैं, मतलब यहाँ से वो वो तो चलो हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन हम ऐसे करते हैं ताकि बहुत कष्ट हो रहा है। तो लोगों को पता क्या लगता है कि बाबा तुम बंद करो अभी, इतना कष्ट मत उठाओ, क्योंकि आप किसके लिए गा रहे हैं, आप लोगों के लिए गा रहे हैं, लोगों को इंटरटेन के, के लिए गा रहे हैं। कुछ हद तक आप अपना कैपेसिटी को दिखाना चाहते हैं कि भाई मैं क्या कर सकता हूँ, कितना ऊपर जा सकता हूँ, कितना नीचे जा सकता हूँ, ऐसे। अच्छा, तान लेने के टाइम ऐसे हाथ, मतलब जैसे वो होता है ना कि वो पतंग उड़ाते हैं, पतंग खींचते हैं, वो वाला होता है। ये तो बहुत ही कॉमन एक जोक भी है हमारे म्यूज़िक फील्ड में कि बाबा हो गया अभी इतना पतंग को मत खींचो, मतलब ये भी बोलते हैं, तान गा रहे हैं ऐसे ऐसे करके। ये सब ना एक बहुत ही अजीब प्रैक्टिस है। एक आर्टिस्ट का नाम मैं नाम नहीं लेना चाहूँ चाहूँगा, अगर आप लोग क्लासिकल गायन रेगुलर देखते हैं तो आप देखेंगे वो ऐसा करके गाते हैं, दोनों आ, अगर आप सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, अगर आपको पता चले तो आप नाम लिख सकते हैं। मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती, वो बहुत अच्छा कलाकार है, आप लोग समझ ही गए होंगे मैं किन की बात कर रही हूँ। बहुत आजकल ट्रेंड में भी है। वो ऐसा करके गाते हैं, ये ये दोनों उनका ऐसा ऊपर रहता है और ऐसे यही रहता है और सामने माइक। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। ये क्या मतलब है, ऐसा करके क्यों? इसका मतलब है उनको किसी ने बोला नहीं, उनके गुरु ने, उनके कोई मेंटर ने, उनके घर वालों ने, उनको आदत पड़ गया। अब उसके सिवाय वो गा नहीं सकते। उनके जितने भी आप रिकॉर्डिंग देख लीजिए, ऐसे ही गाते हैं। तो कुछ हद तक ना ये हमारे जो लर्निंग प्रोसेस है, आप जब सीखना शुरू कर रहे हैं ना, आपको टोकना चाहिए। टोकेंगे तभी जाके आप इसको करेंगे। मैंने एक आ, मतलब आर्टिस्ट को देखा था, बहुत अच्छा गाती थी, मतलब अभी मुझे पता नहीं वो गा रही कि नहीं गा रही, बहुत, मैं जब छोटी थी मतलब टीन एज में थी तब मैंने उनको देखा था। पूरा गाना वो आ, पूरा हाथ को ऐसे मतलब घुमा घुमा के घुमा, गाना जो गले में उत, मतलब करने की कोशिश कर वो उनका हाथ में चल रहा है। पूरे ऑडियंस का जो मतलब नज़र है ना वो हाथ में था। उनके शक्ल इतनी सुंदर थी वो, लेकिन वो उनके शक्ल की तरफ जा ही नहीं रहा था क्योंकि वो पूरा यही पूरा गाना उन्होंने यही किया। तो मुझे ऐसा तब लग रहा था कि इनको किसी ने टोका नहीं, अगर टोकते ना तो वो ऐसा नहीं करते। तो आप ना, आप एक्सप्रेशंस को चेक करिए। देखिए, अगर आप परफॉर्मर बनना चाहते हैं, आपको आगे बहुत दिनों तक गाना है या जिंदगी भर गाना है, तो एक्सप्रेशंस तो चाहिए भाई। एक्सप्रेशंस के बिना तो नहीं होगा। हर एक मूड को समझ के आपको एक्सप्रेशंस तैयार करना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा कि मेरे ये गीत में एक्सप्रेशंस क्या होना चाहिए। अगर मैं हंसूंगी या हंसूंगा तो कितने लेवल पे हंसूंगा, अगर मैं थोड़ा सा उदास होऊंगा तो एटलीस्ट एक बात है कि सर्टेन अमाउंट ऑफ प्लेजर, हंसी कांस्टेंट आपका मुंह में होना चाहिए। आपको मैं कह देती हूँ, अगर थोड़ा सा भी आप डल हो जाएंगे, जैसे मानो आप स्टेज पे हैं, एक घंटा है, दो घंटा है, आ, मतलब इतना तो आजकल बहुत कम हो गया, लेकिन तो भी तो उतना देर तक, उतनी देर तक आपको वो मुंह पे हंसी रखना पड़ेगा, नहीं तो ना आप खुद ही आप समझ जाएंगे अगर आप वीडियो देखेंगे। हाँ, एक और बात मैं कहना भूल गई कि अपना वीडियो बार बार देखिए, अच्छा लगे बुरा लगे वो बाद में आप सोचना, आप देखिए कि कौन सा एक्सप्रेशन आपको अच्छा लग रहा है, कौन सा एक्सप्रेशन आपको खुद को ही अच्छा नहीं लग रहा। आपका मतलब ये जो जजमेंट है ना, आपका जज आप खुद ही हो, आपको पता चल जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं ये तो मैंने कैसे मुंह बिगाड़ के गाया, जैसे मतलब एक दिन मैं कुछ गा गा रही थी मुंह को ऐसा मीज के, तो मेरे जो हमारे कैमरा के पीछे जो <laughs> मेरे पारस है, ये रखना, ये काटना नहीं। <laughs> तो पारस ने मुझे बोला, बोला कि मैम आप ऐसा मत करो, मुंह को ऐसा मीजो मत। तो मैंने <laughs> तुरंत मुंह को थोड़ा सा ये कर दिया, अच्छा कर दिया। आ, तो शायद फ़ोटो खींच रहे थे ऐसे गाने वाले कुछ फ़ोटो। तो देखिए मैंने तुरंत उसका बात सुनी, क्योंकि मैं तो नहीं देख पा रही हूँ अभी अपने आप को, वो देख रहा है मुझे। <laughs> तो ऐसा ही होता है, किसी ना किसी को बोलना पड़ता है, चाहे आपका कोई बच्चा हो, चाहे वो आपके स्टूडेंट हो, चाहे आपके मम्मी पापा हो, कोई ना कोई हो, तो उनकी बात आप सुनिए और उनकी बात पे गौर कीजिए कि उन्होंने बोला है तो कुछ ना कुछ उसमें कारण है, तो उसको फॉलो करेंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। मैंने ये टॉपिक बहुत दिन से सोच के रखा था, लेकिन हो नहीं रहा था। आपके मन में अगर कोई क्वेश्चन है, मतलब इस रिलेटेड कि भाई मेरे साथ भी ऐसा होता है या आप इसको किस तरीके से कर रहे हैं, वो आप मुझे कमेंट करिए। आशा है आपको दूसरे जैसे वीडियो को आप बहुत प्यार देते हैं, अच्छा लगता है, ये वीडियो भी आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगा है तो क्या करना है भाई, लाइक ही तो करना है और सब्सक्राइब कर दीजिए लगे हाथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नमस्कार।